Hi viewers, welcome to Aarfa Foods. आज मैं बनाने वाली हूँ egg puff. ये बहुत Tasty होता है, ये बहुत क्रंची भी होता है। तो आज मैं कैसे बनाने वाली हूँ आज आप सबको बताने वाली हूँ। हम इसे घर पर भी आसानी से बना सकते हैं बग़ैर ओवन के। ये बहुत Tasty होता है, इसका जो मसाला है वो भी बहुत अच्छा है। तो चलिए शुरू करते हैं कि मैं किस तरह बनाने वाली हूँ। मैंने एक बॉल ले लिया है, इसमें मैं दो कप मैदे का आटा डाल लूँगी, आधा चम्मच नमक डालूँगी, आधा चम्मच शुगर डाल लूँगी। अब इसे अच्छे से मिला लेना है। हम यहाँ पर ठंडा पानी ले रहे हैं ताकि आटा जो है अच्छे से स्टिफ हो जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से हमें गेहूं की रोटी का आटा किस तरह भिगाते हैं बस उसी तरह भिगाना है। अच्छे से भीग चुका है। अब हम इसे 20 मिनट तक बाजू रख लेना है। देखिए 20 मिनट हो चुका है। अब हम देखेंगे कि किस तरह हुआ है। ये देखिए कितना सॉफ्ट हो चुका है। बस इसी तरह चपाती की रोटी की तरह हमें आटा भिगा लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। गोल बनाकर इसे अच्छे से बेलना है। मैंने एक पैड ले लिया है, इसके ऊपर आटा डालकर इसे अच्छे से बेलना है। इसे ऊपर भी थोड़ा आटा डाल लूँगी। अब इसे अच्छे से बेलना है। इसे लंबाई में बेलना है, गोल नहीं बेलना है। ये देखिए इस तरह से ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं, बस आधा इंच से भी थोड़ा कम रहा तो भी चलेगा। ये देखिए ये साइज़ में हमने बटर ले लिया है। देखिए मैंने इसे बाहर निकल कर रख लिया था। ये इस तरह से सॉफ्ट हो चुका है थोड़ा। अब हम इसे अपने रोटी पर अप्लाई कर लेंगे। हमें ये बटर थ्री टाइम्स अप्लाई करना है, तो मैं इसमें से थोड़ा ही लेकर लगा लूँगी। बटर सारा अप्लाई हो चुका है। तो अब हम इसके ऊपर आटा अच्छे से बारीक बारीक करके अच्छे से ऊपर से डालना है। अब हम इसे नीचे से आधा फोल्ड करेंगे और ऊपर से भी इस तरह से आधा फोल्ड कर लेंगे। इसे और एक एक फोल्ड कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह हो जाएगा। थोड़ा सा आटा डालकर अच्छे से प्रेस कर लेंगे। यहाँ भी थोड़ा सा आटा डाल लेंगे, बस अच्छे से प्रेस करेंगे।
अब हम इसको एक ट्रे में रख लेंगे। हमें इसे डीप फ्रिज में रखना है। मैंने एक कॉटन का कपड़ा ले लिया है, इसे भिगो कर रख लिया था मैंने कपड़े को। इसके ऊपर अच्छे से ढककर हमें डीप फ्रिज में आधे घंटे तक रखना है। हमने तब तक अंडों को उबाल लिया है। हमने तीन अंडे लिए हैं। आधा घंटा हो चुका है। ये देखिए टाइट हो चुका है आटा। अब हम इसे आटा डालकर थोड़ा सा इसे बेल लेंगे। ये देखिए इस तरह से अच्छे से बेलना है। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त हो तो आप इसे बना बना लीजिए, क्योंकि इसे बनाने के लिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। टेंशन मत लीजिए, आराम से आप बना ले सकते हैं घर पर। हमने सारा बटर अप्लाई कर लिया है। देखिए इस तरह से बटर को अच्छे से अप्लाई करना है। इसके ऊपर हम आटे को इस तरह से डाल लेंगे। बटर के ऊपर जो है आटा अच्छे से लग जाए। इसे हम नीचे से फिर एक फोल्ड कर लेंगे और ऊपर से भी फोल्ड कर लेंगे। इस तरह से थोड़ा प्रेस करके फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से फोल्ड हो चुका है। इसके ऊपर थोड़ा सा हम आटा डालकर अच्छे से प्रेस कर लेंगे। इसे हम फिर से डीप फ्रिज में रख लेंगे। कपड़े को कच्चे करके इसे ढाँप देंगे आधे घंटे तक। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है। हमने इसे फिर से निकाल लिया है। ये देखिए टाइट हो चुका है आटा। ये देखिए हम फिर से आटा डालकर इसे इस तरह से बेल लेंगे। अगर आपके पास ज़्यादा वक्त नहीं हो तो आप सिर्फ दो बार ही डीप फ्रिज में रखकर इसे बना सकते हैं, अगर आपके पास वक्त नहीं हो तो। अगर आपके पास वक्त हो तो आप तीन बार इसे डीप फ्रिज में आधा आधा घंटा रखना पड़ेगा और बटर को इस, इसी तरह अप्लाई करके इसी तरह प्रोसेस में कर लेना चाहिए। बस आटा डाल देंगे, इसे फिर से फोल्ड कर लेंगे। हमने दो बार रखा था डीप फ्रिज में, अब ये तीसरी बार है। इसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे आटा डालकर। इसे फिर से ट्रे में रखकर कपड़ा ढाँप देंगे, कॉटन का कपड़ा ले लेंगे, इसे अच्छे से ढाँप देंगे, डीप फ्रिज में रख देंगे। एक टेबलस्पून मैदे का आटा लेकर थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छे से मिला लेंगे।
ये देखिए, इस तरह से मिलाकर इसे साइड में रख लीजिए। हम egg puff का मसाला बना लेंगे। एक पैन ले लिया है, इसमें हम दो टेबलस्पून ऑयल डाल लिया है। ऑयल गर्म हो चुका है, अब हम इसमें हरी मिर्च को डाल लेंगे। हरी मिर्च को थोड़ा होते ही हम इसमें प्याज डाल लेंगे। हमने प्याज को अच्छे से बारीक काट लिया है, इसी साइज़ में काटना है आप लोग को भी। इसे अच्छे से मिला लेंगे। देखिए, प्याज अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसमें पाव चम्मच हल्दी, पाव चम्मच नमक, आधा चम्मच मिर्च पाउडर, पाव चम्मच काली मिर्च पाउडर डालकर अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें पाव चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। डालकर इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे, ये देखिए ग्रेवी के तरह बना लेंगे। पानी तो अच्छे से जुड़ चुका है, पानी कम हो चुका है। अब हम इसे बंद कर देंगे। हमने अंडों को अच्छे से काट लिया है, आधा आधा कर ऊपर से मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और काली मिर्च को भी ऊपर से डाल लेंगे। ये देखिए आधा घंटा हो चुका है। ये देखिए अच्छे से टाइट हो चुका है आटा। अब हम इसे बेलना शुरू करेंगे। आटा डाल लेंगे। इसके ऊपर से थोड़ा सा आटा डालकर अच्छे से हमने इसको दो हिस्सों में काट लिया है। आधा हिस्सा निकाल कर रख लेंगे। ये देखिए बटर के लेयर्स कितनी अच्छी अच्छी तरह से दिख रहे हैं। बस इसी तरह आना चाहिए। अब हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। आधे लेयर में हमें सिक्स अंडे पफ्स होंगे। हम इसे साइड से नहीं काट रहे हैं, बस इसे एडजस्ट कर लेंगे। बस इसी तरह से कर लीजिए। अब हम इसको इस तरह से काट लेंगे। ये देखिए, इसमें हम सिक्स पीसेस करेंगे। ये देखिए, दो पीसेस हो चुके हैं और एक साइड से इस तरह से काट लेंगे। ये देखिए, पूरे छः पीसेस हो रहे हैं इसमें। एक चम्मच मसाला डाल लेंगे और हम इसके ऊपर एग रख लेंगे। हमने जो मैदे के आटे की लाई बना ली थी, इसके ऊपर से इस तरह लगाकर दूसरे लेयर को इस तरह अटैच करना है। हमने थोड़ा सा दूध ले लिया है। दूध को ऊपर से इस तरह से अप्लाई करेंगे ताकि हमारे egg puff जो है क्रंची क्रंची हो, इसीलिए। अगर आप ऑयल लगाना चाहते हैं तो ऑयल भी लगा सकते हैं। तो देखिए, egg puff हमने रेडी कर लिया है। हम सारे एग पफ्स को इसी तरह रेडी कर लेंगे।
आप लोग भी ज़रूर बनाकर देखिए घर पर। ये बहुत Tasty भी है और बहुत क्रंची egg puff है। हमारे सारे egg puff ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं। तो चलिए हमें एक बाउल ले लेंगे, उसको हम ऑयल अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। हमें स्टील का नहीं लेना है, हम सिल्वर का बाउल ले लेंगे। स्टील का हो तो अगर हमारे egg puff जल जाएंगे, तो स्टील का नहीं लेना है हमें। हम सारे egg puff इसमें रख लेंगे। ये देखिए इस तरह से egg puff अच्छे से रेडी हो चुके हैं। अब हम एक बड़ा बाउल ले लेंगे। हमने बॉल रखने का स्टैंड लिया है, इसमें रख लिया है। ये देखिए egg puff का बॉल इस तरह से रख लेंगे ताकि साइड में बॉल जो है टच ना हो, बस उसी तरह रख लीजिए। बीच में रखना है आपको बॉल को। अब हम इसे आधे घंटे तक रखेंगे मीडियम फ्लेम पर ही। आधा घंटा हो चुका है, अब हम इसे देखेंगे किस तरह हुआ है। ये देखिए अच्छे से पक रहा है और कलर भी अच्छे से आ चुका है। इसे पलटा लेंगे। अब हम देखेंगे कि किस तरह हुआ है। ये देखिए ब्राउन कलर अच्छे से आ चुका है, क्रंची क्रंची भी दिख रहा है देखने में भी। हम सारे egg puff पलटा लेंगे। अब हम इसे 10 से 15 मिनट तक रखेंगे मीडियम फ्लेम पर ही। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे पलटा कर देखेंगे कि किस तरह हुआ है। ये देखिए अच्छे से हो चुके हैं। प्लीज़ आप लोग ज़रूर बनाइए, ये बहुत Tasty है। घर पर ही हम इसे बना ले सकते हैं आसानी से, बस आपके पास वक्त ज़्यादा हो तो बना ले सकते हैं हम इसे। इसे हम अब सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में भी। मुझे तो बहुत पसंद है ये एग पफ्स। ये देखिए egg puff रेडी है। ये बहुत अच्छे से क्रंची क्रंची हुए हैं egg puff. आप लोग भी घर पर ज़रूर ट्राई करें कि मैं किस तरह बनाई हूँ, आप भी उसी तरह बनाइए। मैंने इसे दो हिस्से में काट दिया है। देखेंगे कि अंदर किस तरह है इसका मसाला ग्रेवी। ये देखिए अच्छे से पक चुका है अंदर। बेकरी के टेस्ट में ही आपको ये घर पर बन जाएगा। मैंने जिस तरह बनाया है बस आप उसी तरह बनाइए, बहुत Tasty होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ Like कीजिए, अपने फ्रेंड से Share कीजिए। हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया हो तो प्लीज़ Subscribe कीजिए। Thanks for watching.